जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग दो अंकीय संख्या का वर्ग करना, तीन अंकीय संख्या का वर्ग करना, दो अंकीय संख्या का वर्गमूल निकाल लिया, तीन अंकीय संख्या का वर्गमूल निकालना, इस सारे टॉपिक पे, चार टॉपिक पे हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले एक दोस्त का comment आया था कि सर सतासी गुने नवासी का कोई ट्रिक बताइए, वो कैसे हल करेंगे उसके बारे में बताइए। तो मैंने सबसे पहले दो अंकीय गुना का एक वीडियो प्रॉपर जारी किया हुआ है, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो थोड़ा यहाँ पे हिंट कर देते हैं, उसके बाद आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए बिना समय गवाए हम लोग शुरू करते हैं। ठीक है, टॉपिक हमारा है two digit multiplication, two digit का गुना। ठीक है, ये हमारा टॉपिक है। इसी पे comment आया था कि सतासी गुने नवासी करके बताइए, सतासी गुने नवासी कैसे इसको सॉल्व करेंगे ये बताइए, ट्रिक के अनुसार कैसे सॉल्व करेंगे इसको, इसके बारे में जानना है। ठीक है दोस्तों, चलिए तो सबसे पहले हम कोई भी दो अंक की संख्या ले लेते हैं। एक आपको इसमें इंटरेस्टिंग फैक्ट बताने वाले हैं कि इसको शॉर्ट तरीका बताने वाले हैं, जिसको जापानी method कहते हैं। ठीक है, जापान में इसी method का यूज किया जाता है। चलिए उस method को भी देख लेते हैं, उस method के तहत कैसे क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। ठीक है, वो method हमारे लिए कितना कारगर है और हमारा कितना समय बचाता है, ठीक है, इस पे डिपेंड करता है। आप पहले एक दो क्वेश्चन देख लीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि जापानीज method अच्छा है या मतलब हमारा जो method है सिंपली जो गुना करने का method है वो अच्छा है, वैदिक method. ठीक है, चलिए यहाँ पे देखते हैं। जैसे हमको गुना करना है बारह गुने इकतीस, ठीक है, इतना ऐसे गुना करना है, ठीक है ना। तो ये जापानीज method है, ठीक है, जापानीज method में ऐसे किया जाता है। देखिए हम डायरेक्ट आंसर निकाल के बताते हैं आपको। ठीक है, देखिए सिंपल लिखे हैं कि आप गुना भी करके निकाल सकते हैं, आप कैलकुलेट भी करते रहिएगा, ठीक है ना। देखिए कैसे होगा, ध्यान से देखिए। जैसे हमको निकालना है बारह और इकतीस का गुना, देखिए हो गया। अब ध्यान से इसका आंसर लिख देंगे, इसका आंसर हो जाएगा दो, अब हो जाएगा इसका सात और हो जाएगा आपका तीन, तीन सौ बहत्तर। ठीक है, तीन सौ बहत्तर हमारा आना चाहिए आंसर, तब ये जाके सही होगा। हम एक बार चेक कर लेते हैं। अगर इकतीस में बारह से गुना करेंगे तो इकतीस दूना बासठ और इकतीस एक में इकतीस, ठीक है, ये आ जाएगा दो सात तीन। तो ये हमारा कितना राइट आंसर आ रहा है। ठीक है, इसमें हम कोई भी गुना किए हैं, आप देखते देखे होइएगा, अभी जस्ट देखे होइएगा कि डायरेक्ट हम आंसर लिखे हैं, कैसे लिखे हैं वो आप भी डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं। चलिए एक दो क्वेश्चन पे और बात कर लेते हैं, ठीक है, तो प्रॉपर तरीके से आपको समझ में आएगा। ये method इजी है, इजी केवल दो अंक के लिए है। तीन अंक में जाइएगा तो वो थोड़ा हार्ड हो जाएगा, चार चार अंक में भी जाइएगा तो हार्ड हो जाएगा, लेकिन method सब सही होता है, ऐसा नहीं कि कोई method गलत है। ठीक है, method सब सही है, बशर्ते आपको क्या करना है कि उसको फॉलो कहाँ तक आप कर पाते हैं ये आपको देखना है। ठीक है, अब चलिए कुछ और ले लेते हैं। जैसे हो गया बाईस गुने इकतालीस ले लीजिए, तो कैसे करेंगे, ठीक है, अब ध्यान से देखिए, ठीक है, देख लिए आपका यहाँ पे हो जाएगा आंसर में। देखिए आंसर में क्या आ रहा है, डायरेक्ट आंसर लिख रहे हैं, सिर्फ इस फिगर को देख करके हम आंसर लिख रहे हैं, ठीक है ना। चलिए उसके बाद आपका आ गया यहाँ पे नौ सौ दो। अब इसको हम कैलकुलेट करके देखते हैं, जैसे हम बचपन से करते आ रहे हैं उस वैसे करके देखते हैं। तो इकतालीस दूना क्या होता है, बेरासी, ठीक है, बेरासी, दो के दो, आठ दो दस का जीरो, हासिल एक और आठ एक नौ, नौ सौ दो, ठीक है। देख लीजिए, ध्यान से देखिए, इसमें कोई हम ट्रिक बताए हैं, कोई ट्रिक नहीं है, सिर्फ फिगर देख के हम आंसर निकाल रहे हैं। और उसके बाद आपको प्रूफ भी करके दिखा रहे हैं कि देखिए ये method सही है, ठीक है ना। लेकिन आइए कुछ और इस पर देख लेते हैं, फिर इस आपको हम बनाना सिखाएंगे इसका, ठीक है, japani method को बनाना हम सिखाएंगे। चलिए ये हो गया ना। चलिए चलिए सिखा ही देते हैं, इस पर क्वेश्चन खुद भदेरे हैं, आप खुद करते रहिएगा, ठीक है ना। बहुत सारा क्वेश्चन है, आप खुद करते रहिएगा। देखिए सबसे पहले कोई अंक हम उठा लिए, जैसे कि आ, सिंपल ही अंक ले लीजिए, बत्तीस गुने बाईस कर लीजिए, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है ना। कितना भी बड़ा अंक भी ले सकते हैं, लेकिन समझाने के लिए आपको हम सिंगल अंक लिए हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पहले तीन ड्रॉ करेंगे, तीन लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, उसके बाद दो लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। उसके बाद इसमें क्या कितना लाइन है, दो लाइन, दो लाइन नीचे, दो लाइन ऊपर। अब इसके बाद पहले आंसर लिख देते हैं। आंसर आपका हो जाएगा चार जीरो सात, सात सौ छः, सात सौ चार, ठीक है। अब इसको गुना करके देख लेते हैं, बत्तीस बाईस, बत्तीस दूना चौंसठ, चौंसठ चार जीरो सात, सही है, हमारा प्रूफ सही है। अब देखिए आप सिखाते हैं आपको कैसे बनता है। पहले क्या करना है कि यहाँ पे देखिए इकाई अंक कितना है, तीन है, तो तीन लाइन ड्रॉ कर दिए। यहाँ पे नौ रहता तो नौ लाइन ड्रॉ करते, ठीक है। उसके बाद देखिए फिर इसका इकाई अंक दहाई, सॉरी इकाई अंक ये, इकाई अंक ये है, दहाई अंक ये, इसका दहाई अंक तीन है तो तीन लाइन ड्रॉ किए। देखिए इसके लिए हम तीन लाइन ड्रॉ किए, उसके बाद इसके लिए हम यहाँ पे लाइन ड्रॉ ड्रॉ किए हैं, ठीक है, ये पैरेलल वाला, ठीक है ना। उसके बाद देखिए अब इसके लिए हम क्या किए हैं, इसके लिए यहाँ पे दो लाइन और यहाँ पे दो लाइन, ठीक है। जितना दिया रहे उतना लाइन आपको ड्रॉ करना है, डिजिट जितना भी दिया रहेगा उतना आपको ड्रॉ करना है। उतना अगर ड्रॉ कर लिए तो आपको देखें अब काउंट कैसे करते हैं कि हम काउंट कैसे करेंगे फिगर को देख के। ये आपका हो गया इकाई अंक का गुना, ठीक है। इसको अगर काउंट कीजिएगा तो इकाई अंक और इसको और इसको दोनों को काउंट कीजिएगा तो बीच वाला ये वाला आ जाएगा आपका दहाई वाला, ठीक है। अब देखिए कैसे होता है, यहाँ देखिए कैसे करते हैं, काउंट कीजिए कितना यहाँ पे पॉइंट बन रहा है, इंटरसेक्टिंग पॉइंट कितना कटान बिंदु बन रहा है। देखिए दो तीन चार, कितना कटान बिंदु है चार, तो चार का चार लिख देंगे। उसके बाद इस दोनों के कटान बिंदु को जोड़कर लिखना है, तो ऊपर में देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, नीचे सात आठ नौ दस, दस का जीरो। चूँकि हम लोग हासिल कैरी करते हैं, हमेशा से कैरी करते आए हैं तो अभी भी कैरी करेंगे, कोई ज़्यादा इसमें उठा पटक करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए हासिल हमारा बच गया एक। उसके बाद देखिए दहाई अंक को यहाँ पे लिखिए, दहाई अंक को गिनिए, पहला दूसरा तीसरा चौथा पाँचवा छठा, यहाँ पे भी छः है, एक हासिल है तो पहले से हासिल है, जोड़ करके कितना आ जाएगा सात, यानी कि सात सौ चार। फिगर देखिए एक सेकेंड में आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। केवल इंटरसेक्टिंग पॉइंट कैलकुलेट कीजिएगा, दो अंक का गुना इससे मतलब ज़्यादा आसान नहीं बन सकता है, ठीक है। अब चलिए एक और method पे बात करते हैं। ये तो था आपका जापानीज method, आई होप आप ये समझ गए होइएगा, अगर नहीं समझे हैं तो comment कीजिएगा, ठीक है। इस पर और क्वेश्चन हम आपको करा देंगे ताकि समझ में आ जाए, ठीक है ना। चलिए अब इस पर इसका बेसिक जो है उस पर दे, देखते हैं उसको कैसे डील करेंगे। चलिए ये क्वेश्चन भी कर देंगे, आप परेशान मत होइए, जिनका सवाल है उसको हम कंप्लीट कर देंगे। चलिए एक होता है अगर गुना करना है ए बी में सी डी से अगर गुना करते हैं तो क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे बन के आता है, यहाँ पे डायरेक्ट इसको लिखते हैं, इसका फार्मूला हो गया ए इंटू बी, गुना करेंगे तो आपका बन के आएगा B B plus D, B into D, ठीक है। और उसके बाद आड़े तिरछे हो जाएगा तो हो जाएगा यहाँ पे दूसरा दूसरा जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट आएगा, उसके बाद आएगा A D plus B C, तीसरा जो है ए सी हो जाएगा, ठीक है। ये आपका फार्मूला है, ये आपका क्या है, फार्मूला है। इस method पे दो अंक का कोई भी संख्या हो आप उसे आसानी से कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए इसको हम सॉल्व करके दिखाते हैं आपको। जैसे क्वेश्चन ले लिया जाए बयालीस बटा बाईस, चाहे छः पच्चीस ले लीजिए। अब गुना करते हैं इसको, ठीक है। गुना करने के लिए क्या किए हैं, पहले बी में डी से गुना किया है तो बी डी ये है तो पाँच दूनी दस, हासिल कितना आ गया, एक आ गया, ठीक है। उसके बाद आड़े तिरछे गुना कीजिएगा तो दो दूनी चार और पाँच चौका बीस, बीस चार चौबीस, हासिल एक है, एक चौबीस एक पच्चीस, हासिल अब कितना आ गया दो। अब इस दोनों को गुना करेंगे तो चार दूनी आठ दो दस, यानी कि दस सौ पचास, ठीक है। इसको हम प्रूफ करके भी दिखा देते हैं, ठीक है ना, ताकि आपको यकीन हो जाए। बयालीस में पच्चीस से गुना करेंगे तो पच्चीस, ठीक है, पच्चीस दूनी पचास का जीरो हाथ में लगल पाँच, और पच्चीस चौका सौ, सौ पाँच एक सौ पाँच, ठीक है, दस पचास, ठीक है ना। इस तरीके से आपका ये हल हो जाएगा, ठीक है। अब एक चीज़ और यहाँ पे समझाते हैं, आप लोग ट्रिक ट्रिक बहुत करते हैं कि ट्रिक के पीछे, ट्रिक क्या बताइए, इसके बारे में ट्रिक बताइए। देखिए ट्रिक के पीछे मत भागिए, आपका दिमाग कैलकुलेट करने में अगर थोड़ा भी दिक्कत होता है, चाहे अच्छा भी है, तो आपके लिए यही बेसिक method है। जैसे डायरेक्ट अपने दिमाग में गुना करने का प्रयास कीजिए, एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, तीन दिन में ज़रूर सीख जाइएगा, ये तो गारंटी है ना। चलिए कैसे किए हैं इसको, ये method तो समझ गए, ये इतना लंबा प्रोसेस जाके करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या करना है, ये वाला जो प्रोसेस है इसको टाइप टू कर देते हैं। ये वाला जो प्रोसेस इसमें क्या करना है कि अगर हमको पहाड़ा याद है, अच्छा से हम पहाड़ा कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, टेबल अच्छा से हम कंप्लीट किए हुए हैं तो आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं होगा। डायरेक्ट पच्चीस से दो में किए तो पच्चीस दूनी पचास, हासिल कितना पाँच आ गया। फिर पच्चीस से चार में किए तो पच्चीस चौका सौ, और सौ में पाँच जुड़ेगा तो एक सौ पाँच, वही लिख दिए। ये, ये तरीका बहुत ईजी है, ये भी तरीका, सब जितना भी तरीका हम टू डिजिट वाला बताए हैं सब ईजी है, लेकिन आपको एग्जाम में वही तरीका काम देगा, बेसिक तरीका ही काम देता है, ठीक है ना। अब मैथ में इतना इतना ढेर सारा फार्मूला है, ट्रिक है, उतना याद कैसे रहेगा, इसमें दो अंकीय संख्या का गुना कैसे आप याद कर पाइएगा, पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। तो चलिए अब ये टाइप आई होप आप लोग ये टाइप समझ गए होइएगा, अगर नहीं समझे हैं तो comment कीजिएगा, फिर इस पर कुछ डिस्कस कर देंगे, ठीक है। लेकिन हमारा मेन फोकस है कि आप इसे ट्रिक के तौर पे मत बनाइए, आप एक बेसिक कॉन्सेप्ट बनाइए कि ताकि हम जो है अपने माइंड के बदौलत दो अंकीय गुना या तीन अंकीय गुना है उसको कर सकते हैं। अब तीन अंक में दे देता, ऐसे दे देता कि एक सौ बारह में पच्चीस से गुना कीजिए, ठीक है, तीन इंटू दो, तो क्या करेंगे, पच्चीस दूनी पचास, पचास का हासिल पाँच आ जाएगा, पच्चीस से कम पच्चीस से पच्चीस से पाँच तीस हासिल तीन, और फिर पच्चीस से तीन अट्ठाईस, ये देखिए कितना आ गया अट्ठाईस सौ। अब उतना जाके इस पर बैठाते, इसके लिए कोई दूसरा फार्मूला लाएंगे, देखिए थोड़ा तो दिमाग लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा एक से तीस तक टेबल तो ज़रूर याद कर लीजिए, एक से तीस तक टेबल याद रहेगा तो आपका मैथ ऑटोमेटिक फास्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब इस सबको मिटाते हैं।